नमस्कार हेलो आदाब एंड वेल्कम तो इन वीडियो गेम्स यूटीव चैनल और पाकिस्तान बांगला तेज फाइनल टीटी फाइनल अब कह नहीं सकते क्योंकि अल्रेटी जीच चुका है पाकिस्तान दो जीरो से सिरीज फाइनल इसलिए है वोगी तीसरा और आफरी टीट के लिए बढ़ते हैं कि दोनों टीम के कप्तान यहां पर टॉस के लिए यहां पर फिर मैं पाकिस्तान बनाओं रिजन बता दूँ पहले कि पर पाकिस्तान बने फिर बांगलादेश बने फिर पाकिस्तान बने तो उसमें यहां पर नमबर आया मैं यहां पर क्या करूं चेस करने जाओं क्या करूं कि मुश्किल रहता है मैच मेरे लिए यहां पर बॉलिंग लिए मैने चेस करना चाहता हूं सुरुआत होती हुई मैच की और रभी तक का पिछले दोनों मैच हमारे लिए मुश्किल रहे थे बैटिंग मोड तुस तरह के फिल्डिंग सेट अप होती है आखरी ओर में हमारे गेम प्ले में वह मुश्किल करती है खड़ी है गेम प्ले फॉर्मेट वही है सुरू के 15 ओवर और अंत के 5 ओवर हम पैटिंग करेंगे यहां पर दूसरा सबसे बड़ा प्राबलम ही है कि गेंदबाज खराब है पाकिस्तान में इस गेम मैटलिस्ट ग्राउंड मैंने एक तब सिंपल बना दिया था तो कोई डिजाइन ही पाकिस्तान की गेंदबाजों के साथ बहुत बड़ी प्रॉबलम होगे कि में गेंदबाजों से गेंदबाजी खतम होगे मेरी पहली गेल लेकिन डाली बहुत बड़िया है साइट चेंज करना बहतर ऑप्शन लगता है मेरे को यहां पर एक जरूर खिला एक्रेशिव शॉ इस बार फिर से गैप में गेंज आ रहा है ये भी चार रनों के लिए तो बाउंडरिया बैक तो बैक पिछली दो बार हमारे बले बार सेंचुरी से चुके थे यहां पर बहुत बड़िया गेंदा जवां लेकिन कैच का उप्शन आ रहा है पाफी तेज अगें मेंको रोकन यहां पर यह बहुत अच्छी गेंदा अब सोस यहां पर बच गयें पाचवी गेंदा अरे ठोड़ी सी गलत होगी ऐसा लगा है मुझे और फिल्डर को रोकना होगा बहुत अच्छे एक रन ही आ पाया है एक रन दो रन से हमें प्रॉब्लम नहीं है चौक्य चटके से यहा बहुत बढ़िया गेंद बहुत बढ़िया स्लाइड कराया गेंद को लेक्स टंप इस बार पोजिशन में आ गया है बल्लेबाज और फाइन लेक पे चार रहा है शदाब खान लेग स्पिन के लिए जा रहे हैं गैप में गई है फिल्डर को रोकना होगा नहीं रोक पाया ह है बढ़िया की बिंग देखना होगा पाथि पांगला देस क्या करती है लेक साइड पे जितनी कम गेंदे होंगी उतना चांस रहेगा यहां पे एक और बार अच्छी गेंद है समझ नहीं पाई ते बल्लेबाज जहां खेलना चाहते थे वहां नहीं गई है गेंद रखते ह इसन के लिए जा रहा हूं मैं गेंद गई तो सब खुछ बढ़िया है कैच का फिर से मौका है लेकिन अरे वाह देखना होगा क्या होता है यहां पे लेके चले गए अंदर क्या यार इतना बढ़िया जा रहा था ओवर खराब हो गया सिक्स है कंफ्यूज दिखेते हैं तो म गेंदी बहुत बढ़िया चौक का ना जाए बागी सिंगल डबल से मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं वहीं कि रह गई यह गेंद कैट ड्रॉब वह सैंद पहला इनिंग पूरा होता हुआ बंगलादेश ने 161 मारे 20 ओवर में अब प्रॉब्लम यह है कि ओटो प्ले में लेकिन हिस्सा हमारे लोवर एंड के बल्ले बाजो के साथ होगा यहां पर पहली केंद आएगी और कुछ भी समझ में नहीं आया है मैं को तेज है नहीं लेकिन बहुत तेज लगी है मुझे पता नहीं कि पाकिस्तान का तीस में से पंद्रा चाहिए और स्की भी विकेट नहीं गिरा पाया है पाकिस्तान बांगलादेश और मुझे लगता है रियल मैच में भी ऐसा ही कुछ होने वाला है फाइनल टीट्वेंटी पाकिस्तान अगर जीतेगी तो लाजवाब तरीके से जीतेगी अ बिल्डिंग सेटप बहुत बढ़िया यहां पर यह कहने में मुझे कोई भी गलत बात नहीं होगी 38 के बाहर ही रन है बाकी अंदर तो उसके लए इकादरन के लावा च्वेंटी में गेंड अलगी स्पीड से आती है यह मैंने देखा है लेगिन ओके टैमिंग भी चार रन क करीब ले जा रही है गेंड को और दो रन से मैं संक्रिष्ट हो तीन का रिस्क नहीं लेना मैं नहीं चाहता कोई विकेट होए पाकिस्तान यहां दोनों बल्लेवाज पार्टनर से पूरी करते हुए अच्छिस गेंडे 10 रन और यहां पर आप देख सकते हैं अलगी और अन क्रिकेट इस्ते बारे में बात कर रहा था यॉर्कर के अलावा बाकि सभी गेंडों पर हमाना अन और्थोड़ोक्स खील सकते हैं यह सायद वार्निंग तो मिलेगी है कंपर मैं 23 गेंडे 9 रन यहां पर पैरो पर लिया गेंगे इनको मैंने लग पाई लिया हूं लेना था यहां पर लगी चरूर है लेकिन पल्ले पर नहीं लगी है कई और ही लगी है मुझे लग रहा है हेलमेट पता नहीं कहां लेकिन पल्ले की आवाद नहीं आई है आई जाहिए जो भी आया है नौबाल एक और चार रन की दूरी नहीं इस बार हम रन ली लेंगे हम चाहेंगे कि पल्ले से ही आए अन और्थोडोक्स शॉट के साथ या तो बड़े शॉट से आई या और यहां पर देखे पांगला देश खुदी हारने के लिए पड़ी हम मौका दे रहें उनको मैंज इमानदारी से हो जरूर पैरों पे लगी है लेकिन पिकेट मिसिंग है तो अगली गेंड एज लेके गई है रन नहीं डोड़ाया मैंने फ़ड़ा दबाऊ हुए अन और्थोडोक्स ट्रिकेट खेलने का टीन की दूरी रही है या फिर से शुट अपील हुई है और आउट इमपार में तुशी तो मना रहे हैं यहाँ पर डियर्स का भी ऑप्चन नहीं दिया है यहां को रिजवान को भेजा गया है बैटिंग में अब किसी तरह का ड्रामा नहीं अब रन ले लेंगे होगा तो और सिंगल लेते हुए दो रन की दूरी फकर जबन एक फिर बड़ियां पारी खेली है इस मैं दो रन लेके यहाँ पर मैच फिनिश करने वाला हूँ और यहाँ पर पाकिस्तान ने एंड किया है सिरीज तीन जीरो के साथ हमारे गेम प्ले में दो एक से किया है और नौ विकर्ट से जीत एक्षिटी दस विकर्ट ही थी लेकिन पुछ अलग करने के चक्कर में गवाएं विकर्ट तो यह थी टी टीटी सिरीज जो रही पाकिस्तान के साथ आखरी मैच नौ विकर्ट से जीते फकर जमन मैं अब दो मैच और में किया से सिरीज भी रहेंगे हमारे गेम प्ले वीडियो में और अभी के लिए हो आए वक्त आपसे विदा का जल्दी मुलाकात होगी नेक्ट वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखिए खुश रहिए मुस्कराते रहिए अपना सपोर्ट प्यार हमारे वीडियो और चैनल को देते रहिए मिलते है नेक्स टाइम तब तक के लिए बाई बाई